जय श्री कृष्ण मित्रों मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 13 सितंबर 2021 सोमवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज भगवान शिव की कृपा से व शुभ ग्रहों की दृष्टि से आज 12 में से पांच राशियां भाग्यशाली रहेंगी। इन पांच राशि वालों में आज है वृषभ, मिथुन, कन्या, वृश्चिक और मकर राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशि वालों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है, सोमवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत अनुराधा नक्षत्र से होगी और वृश्चिक राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल छह बज के चार मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम छह बज के उनतीस मिनट पर होगा। आज राहु काल प्रातःकाल सात बज के सैंतीस मिनट से आरंभ होकर के तो प्रातःकाल नौ बज के दस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा पूर्व दिशा में। तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। पूर्व दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आपके लिए आज अति आवश्यक हो तो आज दर्पण देख करके या दूध पी करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा प्रातःकाल ग्यारह बज के बावन मिनट से आरंभ होकर के तो दोपहर बारह बज के इकतालीस मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। तो इस समय अवधि में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले।
तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। व्यापारी वर्ग के लिए यह समय जो है नए उत्पादों को शामिल करने का समय है या किसी नए काम की शुरुआत करने का समय है। छोटे भाई बहनों की सलाह से लाभ की स्थितियां आपके लिए बेहतर होगी। विवाह के इच्छुक जातकों के लिए समय काफी अनुकूल है। कार्य क्षेत्र में आज कोई नई डील फाइनल हो सकती है। सामाजिक कार्य करने से मान प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत होगी और निवेश करने से भी आपको लाभ मिलेंगे। सायंकाल के समय किसी कार्यक्रम में सम्मिलित होने का अवसर प्राप्त हो सकेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त हो सकेगा। आज शारीरिक स्वास्थ्य आपका उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी।
तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव और माता पार्वती जी की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। शिव जी को सफेद पुष्प अर्पित करें और ग्यारह बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें और भगवान शिव जी को पंचमेवा मिठाई का भोग लगा करके ओम सोमेश्वराय नमः इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आप नई सोच और नई योजनाओं पर काम कर पाएंगे। इसमें सफलता भी आपको मिलेगी। धार्मिक जगह पर जाने का अवसर प्राप्त हो सकता है, जिससे मन को सुकून मिलेगा। कानूनी विवाद में सफलता के योग हैं। कार्य क्षेत्र में आपको कार्यों से लाभ होगा, जिससे आपके पराक्रम और विश्वास में वृद्धि होगी। परिवार में हर्ष, मंगलमय परिवर्तन व मनोरथ आपके सिद्ध होंगे। कार्य क्षेत्र में आपके अनुकूल वातावरण बनेगा और साथ ही आपका सहयोग करेंगे। छात्रों को बौद्धिक क्षमता का विकास कर पाएंगे। जीवन साथी के साथ उत्तम समय व्यतीत होगा। तो आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त हो सकेगा। आज शारीरिक स्वास्थ्य आपका सामान्य रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है। शुभ रंग आपका लाल रंग है। लाल रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव परिवार की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। शिव जी को बिल्व पत्र और धतूता, धतूरा अर्पित करें। पंचमेवा का भोग लगा करके एक श्रीफल चढ़ावें और बैठ करके ओम सांब सदाशिवाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन काफी रचनात्मक आपके लिए रहेगा। आज अटके हुए कार्यों में प्रगति आपको देखने को मिलेगी। साथ ही ननिहाल पक्ष से संबंधों में सुधार रहेगा। लाइफ के लिए समय निकाल पाएंगे। साथ ही आपको कोई उपहार मिलने के योग हैं। किसी क्रिएटिव और आर्टिस्ट काम को पूरा करने में आप दिन व्यतीत कर सकते हैं। नई योजनाएं दिमाग में आएगी जिससे आपको अधिकारियों का सहयोग मिलेगा। जीवन साथी की सलाह आपके लिए काफी मददगार साबित होगी और आपके रिश्तों में आज मजबूती आएगी। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त हो सकेगा। आज शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी, पार्वती जी को पंचामृत से स्नान करवा करके शुद्ध जल चढ़ावे, यज्ञोपवीत और वस्त्र अर्पित करें और ग्यारह बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें।
ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पित करके ओम रुद्राय नमः इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। तो कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। पारिवारिक संपत्ति में बढ़ोतरी के योग हैं। जो भी काम लगन के साथ आप करेंगे उसका फल आपको अच्छे से प्राप्त होगा। घर और कार्य क्षेत्र के अधूरे काम आपके पूरे होंगे और महत्वपूर्ण कार्यों पर चर्चाएं होंगी। किसी भी तरह की अनैतिक गतिविधि से दूरी बनाए रखें। अपनी सामाजिक प्रतिष्ठा का ध्यान अवश्य रखें। राजनीति से जुड़े लोगों को लाभ मिलेंगे, उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। जीवन साथी की सलाह व्यापार व्यवसाय में काफी मददगार साबित होगी। तो आज आपको भाग्य का साथ तिरासी प्रतिशत प्राप्त हो सकेगा। आज शारीरिक स्वास्थ्य आपका सामान्य रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। तो गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव परिवार की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। 21 की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें, कर्पूर से आरती उतारें और बैठ करके ओम उमापतये नमः इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। तो सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन काफी व्यस्तता भरा हुआ रहेगा। योजनाबद्ध तरीके से किए गए व्यापार व्यवसाय में आपको उन्नति मिलेगी। विद्यार्थी वर्ग को विदेश या दूर में शिक्षा प्राप्ति के मार्ग प्रशस्त होंगे। नए कार्यों की रूपरेखा बनेगी। ससुराल पक्ष से संबंधों में मधुरता आएगी। किसी अतिथि के आगमन से मन हर्षित होगा। अटके हुए धन की प्राप्ति के योग हैं। भाग्य का भी पूरा साथ आपको मिलेगा। सायंकाल का समय धार्मिक कार्यों में व्यतीत करेंगे तो दिन बेहतर रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त हो सकेगा। आज शारीरिक स्वास्थ्य आपका मध्यम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। तो पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात कच्चे दूध में केसर व हल्दी मिला करके शिव परिवार को स्नान करावें, पुनः शुद्ध जल अर्पित करें, वस्त्र आदि अर्पित करके गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, ग्यारह बिल्वपत्र सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें, पंचमेवा और ऋतुफल का भोग लगा करके कर्पूर से आरती उतारें और बैठ करके ओम त्रिनेत्राय नमः इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा।
अगली राशि है कन्या। तो कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि कार्य क्षेत्र में सकारात्मक बदलाव से लाभ की स्थिति बेहतर होगी, आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी, विद्यार्थी वर्ग को गुरुजनों का आशीर्वाद प्राप्त होगा, पारिवारिक बिजनेस में पिता का सहयोग और आशीर्वाद आपको मिलेगा। किसी शुभ मंगल कार्य की परिवार में रूपरेखा बन सकती है। भाग्य पर विश्वास अवश्य रखें, आत्मविश्वास के साथ काम करें, सफलता आपको अवश्य मिलेगी। व्यापार व्यवसाय में नए निवेश करने के लिए समय काफी उत्तम है। सायंकाल के समय स्थिति में और भी बेहतर सुधार होगा। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त हो सकेगा। आज शारीरिक स्वास्थ्य आपका मध्यम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव परिवार को पंचामृत से स्नान करावें, शुद्ध जल चढ़ावें और वस्त्र आदि चढ़ा करके अच्छे से श्रृंगार करें। 21 की मात्रा में बिल्व पत्र चढ़ावें, ऋतुफल और पंचमेवा का भोग लगा करके ओम सोमेश्वराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कार्य व्यवहार से जुड़े सभी विवाद आज आपके सुलझ जाएंगे। नए प्रोजेक्ट पर काम शुरू होगा। जमीन जायदाद के मामले में आसपास के लोग परेशानी का कारण हो सकते हैं। किसी वरिष्ठ व्यक्ति की मदद से आपके सभी अटके हुए कार्य बनेंगे। परिवार के छोटे सदस्यों के साथ अच्छा समय व्यतीत अवश्य करें। आर्थिक स्थिति आपकी बेहतर होगी और आमदनी के नए स्रोत के बारे में आपको जानकारी हासिल होगी। सायंकाल का समय धार्मिक कार्यों में व्यतीत करेंगे तो बेहतर होगा। तो आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त हो सकेगा। आज शारीरिक स्वास्थ्य आपका मध्यम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव परिवार की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। पान का बीड़ा, ऋतुफल और पंचमेवा का भोग लगा करके ओम नमः शिवाय पंचाक्षरी महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। तो वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन आपके लिए काफी मजबूती लेकर के आया है। प्रातः से ही लाभ के अवसर आपको मिलेंगे। व्यापार व्यवसाय में उन्नति के मार्ग प्रशस्त होंगे। परिवार में सुख, शांति और स्थिरता का आनंद उठा पाएंगे। नौकरी या व्यापार में सकारात्मक परिणाम से आगे चलकर के लाभ मिलेंगे। काम में नई जान आएगी। लाइफ में सावधानी अवश्य रखें। क्रोध से आपके रिश्तों में दरार पड़ सकती है। जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा। माता पिता का स्नेह और आशीर्वाद प्राप्त होगा।
तो आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त हो सकेगा। आज शारीरिक स्वास्थ्य आपका सामान्य रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात कच्चे दूध में केसर व हल्दी व चंदन मिला करके शिव परिवार को स्नान करावें, पुनः शुद्ध जल चढ़ा करके अच्छे से श्रृंगार करें, 21 की मात्रा में बिल्व पत्र अर्पित करें, मिठाई और ऋतुफल का भोग लगा करके ओम रुद्राय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन लाभ की स्थिति विकसित करेगा। बिजनेस में थोड़ा जोखिम उठाएं तो बड़ा लाभ आपको मिलेगा। रोजमर्रा के कार्यों से कुछ नए कामों में हाथ आजमाएं। किसी अपने के लिए पैसों का इंतजार इंतजाम आपको करना पड़ सकता है या किसी की आर्थिक मदद आपको करना पड़ सकती है। व्यावसायिक क्षेत्र का विकास कर पाएंगे। विद्यार्थी वर्ग किसी अनुभवी व्यक्ति से भेंट से लाभ प्राप्त करेंगे। गुप्त शत्रुओं पर आपको विजयश्री की प्राप्ति होगी। भाई बहनों के साथ संबंधों में मधुरता बनी रहेगी। परिवार में शुभ मंगल कार्य की रूपरेखा बनेगी और लाइफ में आपके रिश्तों में सुधार होंगे, रिश्ते आपके मजबूत होंगे। तो आज आपको भाग्य का साथ सत्यासी प्रतिशत प्राप्त हो सकेगा। आज शारीरिक स्वास्थ्य आपका उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव और माता पार्वती जी को पंचामृत से स्नान करवा करके शुद्ध जल अर्पित करें, वस्त्र अर्पित करें, यज्ञोपवीत चढ़ावें। ग्यारह की मात्रा में बिल्वपत्र सफेद चंदन लगा करके अर्पित करें, मिश्री का भोग लगा करके ओम सोमेश्वराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। तो मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। पार्टनरशिप में किया गया व्यापार काफी फायदा देने वाला रहेगा। रोजमर्रा के घरेलू कार्यों को निपटाने का आज सुनहरा अवसर है। संतान के विवाह आदि की चिंता समाप्त होगी। मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। व्यापारिक यात्राएं काफी फायदेमंद रहेगी। कई प्रकार के काम एक साथ हाथ में आने से व्यस्तताएं आपकी बढ़ सकती है। नया कार्य करने के लिए माता पिता का आशीर्वाद और सहयोग आपको मिलेगा। आर्थिक स्थिति आपकी बेहतर होगी। उन्नति के मार्ग भी प्रशस्त होंगे। तो आज आपको भाग्य का साथ सत्यासी प्रतिशत प्राप्त हो सकेगा। आज शारीरिक स्वास्थ्य आपका उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छह है।
शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव पार्वती जी को कच्चे दूध में केसर, हल्दी व चंदन मिलाकर के स्नान करावे। पुनः शुद्ध जल अर्पित करें, गंगा जल चढ़ावे, वस्त्र आदि चढ़ा करके गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। ग्यारह बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके अर्पित करें। मिश्री और मिठाई का भोग अर्पित करके एक श्रीफल चढ़ावें और बैठ करके ओम नमः शिवाय पंचाक्षरी महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि मेहनत और समर्पण से किए गए कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। कुछ लोग आपकी सफलता से आहत हो सकते हैं। अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। खान पान में लापरवाही बिल्कुल नहीं बरतें। व्यापार व्यवसाय के मामले में दिन सुखद व्यतीत होगा। कार्य क्षेत्र में कोई भी कार्य जल्दबाजी में नहीं करें, अन्यथा आपका नुकसान हो सकता है। इसलिए हर काम सोच समझ करके आप करें। आय व्यय का संतुलन आपका बना रहेगा। माता पिता से भी संबंधों में मधुरता बनी रहेगी। जीवन साथी से वाद विवाद करने से विशेष रूप से आज आपको बचना चाहिए। तो आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त हो सकेगा। आज शारीरिक स्वास्थ्य आपका सामान्य रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात कच्चे दूध में केसर, हल्दी व चंदन मिला करके शिव पार्वती जी का अभिषेक करें। पुनः शुद्ध जल व पंचामृत से स्नान करावें और शुद्ध जल, गंगा जल आदि से स्नान करवा करके अच्छे से श्रृंगार करें, वस्त्र यज्ञोपवीत अर्पित करें, पंचमेवा का भोग लगा करके एक श्रीफल चढ़ावें और बैठ करके ओम सांब सदा शिवाय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। तो मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि कार्य क्षेत्र में अधिकारियों के साथ संबंधों में सुधार रहेगा और नए प्रोजेक्ट पर कार्य को मंजूरी मिल सकती है। व्यापार व्यवसाय में जोखिम उठाने का परिणाम आज हितकर रहेगा। घर में चल रहे तनाव और परेशानियों को धैर्य और अपने मृदु व्यवहार से सुधार करके ठीक कर पाएंगे। किसी संकटग्रस्त व्यक्ति की सहायता कर सके तो आपके लिए बेहतर होगा, इससे आपको काफी लाभ मिलेगा।
लाइफ में सामंजस्य स्थापित करने की कोशिश आपकी सफल रहेगी। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त हो सकेगा। आज शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका जामुनी रंग है। जामुनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव परिवार की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। शिव जी को 21 बिल्वपत्र सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें। ऋतुफल, मिठाई और पंचमेवा का भोग अर्पित करें। एक श्रीफल चढ़ा करके ओम सांब सदाशिवाय नमः इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।